कुलधरा जहां विराना होता है रात पर खौफ की बिशात बिच्छी होती है उस सनाटे पर रहसों की कई परते चड़ी हुई हैं कुलधरा के उस विराने का सच देखते हैं जहां आज भारत दिन बादिन और आधुनिक होता चला जा रहा है वहीं आज भी प्राचिन भारत में कई ऐसे राज़ दफन हैं जो कई सद्यों बाद भी उसी तरह अंसुलजे हैं जैसे पहले हुआ करते थे यह रहसे कुछ ऐसे है कि इन्हें जितना सुलजाया जाए वे उत तो कोई ये मानता है कि एक सराप ने इस पूरे गाउं को लटके रख दिया राजिस्थान के जैसलमेर से 18 किलुमेटर की दूरी पर इस्थी ते कुलधरा सन 1291 में मेहनती पालीवाल ब्राहमनों ने 600 घरों वाले इस गाउं को बसाया था इस गाउं के एर्द किर्द कुल 84 गाउं थे और इन सब में पालीवाल ब्राहमन रहे करते थे पाली ब्राहमन मेहनती होने के साथ साथ विक्यान में भी से सकते कुलधर के आउसेसों से यह पता चलता है यहां के माकान व्यक्यानिक अधार पर बनाए गये थे हर घर के बीच में आवाज क्या ऐसा मेल था जैस इसम की सता पानी को जमीन में सूखने नहीं देती थी और ये इसे ही सिचाई और मौवेसियों के लिए काम मिले थे अब ऐसा क्या हुआ कि ये पूरा का पूरा गाउं एकदम से खाली हो गया और लोग सब छोड़ चाड़ कर यहां से चले गए इसी सवाल से जूड़ी है कुल लहरा गाउं का दिवान सालम सिंग एकतिक कुरूर और आयाद सासक था इसकी नजर गाउं के मुख्या की ब्राहमन लड़की पर पड़ गई और वह उसे हासिल करने के चक्कर में हर संभौ लग गया लेकिन अपनी कोशिसों को नखाम होता देख उसने गाउं वालों को धंक दे अपना घर बर बचा कर उस कुरूर सासक सालम सिंग का गुलाम बनकर रहते रहे या फिर गाउं छोड़कर चले जाए और उरहों ने दूसरा रास्ता ही चुना 84 गाउं के ब्रहमनों ने निरनल रातो राती पूरा गाउं खाली कर दिया एक ही रात में कुल्धारा समेत आस पास के सारे 84 गाउं इस तरह सुंसान पड़ गये जैसे सालों से वहां कोई रहा ही ना हो रातो रात 85 गाउं के ब्रहमन कहां चले गये कैसे गए और कब गये इस जमीन के टुकडे पे फिर कोई आकर नहीं बस पाएगा बस यहीं से सुरू हो गई कुलधरा में समानी घटनाओं का सिलसिला जैसल मेर में करमी हो या सर्दी कुलधरा आते ही चार टिक्री बढ़ जाता है यहां कदम रखते ही मुबाइल नेट्वर्क और रेडियो काम करना ब सारी आकरितिया नजराती गाउं वालों का तो यहां तक कहना है कि कई परिवार जो वहां गए वे कभी लौटकर वापस नहीं आ पाए कहां गयाब हो गई है सारे लोग कोई नहीं जानता इस गाउं से गुज़रने वाला वैक्ति रात के अंधरे में कहां गया बजाता था क किसी को भी पता नहीं चलता इस वज़ा से पिछले 300 सालों से यहां जाना मना था अब राजिस्तान सरकार ने यहां जाने के अनुमते दे दिये लेकिन पारेटों को के यहां आते ही उन्हें आजीबों गरीब महसूस होने लगता है उन्हें चूडियों की खंखनाहट और महिल जाओं की खिल खिलाने के आवाज आती है तो किसी को लगता है कि जैसे उनके पास से कोई गुजरा है इस सराप को मनघरंत मान करने कई लोग यहां चुके हैं लेकिन जिसने भी यहां एक रात गुजारी वह कभी वापस नहीं मिला